दोस्तों, यहाँ पे आपका आधार कार्ड, आपका राशन कार्ड, आपका पैन कार्ड या आपका ATM कार्ड, यहाँ तक अपनी गाड़ी की चावी को आप अपने आखों के सामने देखना चाते हैं, यहाँ अपने ATM कार्ड और आधार कार्ड को अपने जिब में रखते हैं, औ पर आपको अपना ध्यान देते नहीं है और दे भी नहीं सकते हैं 24 गंटे तो आप उन्नाइन रही सकते हैं Facebook, Gmail या WhatsApp पर तो चलिए आज मैं यहाँ पर बात करने वाला हूं Cyber Security के बारे में अपर आपको एक छोटी से ट्रिक बदाऊंगा वह हैगिंग नहीं है पर वह छोटी से ट्रिक है जिससे के आप दुसरे बंदेगा पास्वार्ट जान सकते हैं तो प्लीज आपके मेरी पूरी की पूरी वीडियो को देखिए और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करिए नमस security का मतलब, for example, आपका bank है, bank में आप physical form में तो वहाँ आप security दे देते हैं, security guard रख देते हैं, camera लगा देते हैं, CCTV और हर employee पर नजर रखते हैं, वहाँ पर वो कम क्या हो रहा है, तो आपकी security वहाँ पर बहुत tight हो जाती है, या आप IRS scanning लगा देंगे, या आप card के थुरू अपने employee को अंदर करने के लिए, वहाँ जहाँ उसकी authorities हैं, उसको वहाँ पर अंदर करने की permission दे देंगे, पर यहाँ पर जो online की दुनिया है, वहाँ पर तो कोई भी visit हो सकता है आपकी website के अंदर, या आपकी जो internal website है, या जो आपका source code है, वहाँ पर उसमें कुछ ना कुछ फेर बदल कर सकता है, अब मान दीजिए, ओनलाइन की दुनिया में आपका hacker है, वो सबसे पहले क्या करेगा, आपका password को trace करने की कोसिस करेगा, अब जो normal user होता है, जो non-technical बंदा होता है, वो क्या करता है, अपना password क्या रखता है, qwerty, aaa, jasdfgh, jxv, जो भी password है, normal password 12345678910, qwerty, 10245678910, ऐसा वो password रखता है, तो वहाँ पर क्या होता है, सबसे पहले hacker क्या होता है, वहीं पर ही अपना दिमाग लगाता है, और उसको आसानी से आपका password रखत कर जाता है, तो यहाँ पर आपको अपना password टाइट रखने की जरुवत है, अपने facebook में, अपने gmail में, यह अपने whatsapp में तो आपको password मिलता नहीं, पर whatsapp में आपको two step authentication या two step verification option भी आपको मिलता है, आप उसको आपर use कर सकते हैं, अपने gmail में भी use कर सकते हैं, पर यहाँ पर cyber security एक बहुत बड़ा term निकल गया आया है, क्योंकि यहाँ पर कुछ hacker होने बीच में छोड़ा सा market में ransomware, कुछ निकला था पैट या जो वोने कराये था, उसके बहुत बड़ी बड़ी company को बरबाद करके रख दिया था, तो यह क्या करते है, basically, मान लीजी अगर आपकी एक company है, आपकी company से पहले से ही वो क्या करेंगे आपकी website में विजिट करेंगे, वहाँ से आपकी website से विजिट करने के बाद, तो वहाँ से जो आपने model तेहर करा है, या जो भी चीज का आपने वहाँ पर project लिया है, उसको पहले ही ले के आ जाएंगे, अपने पास और आपसे पैसा मागेंगे, for example, अगर आप normal user है, आपके उसके बहुत बड़ा database है, आपका phone या आपका computer वहाँ पे क्या कर देंगे, वह hack कर देंगे, उसके password लगा देंगे, और आपसे पैसे मागेंगे या bitcoin मागेंगे आपके बदले, उसके बदले, अगर आपने उनको पैसा दिया, तब जाके वहाँ वो चीज खोलेंगे, अगर आपने नहीं दिया, तो वहाँ वो उसको delete कर देंगे, डेटा उनकी पहले से save है, उसके बदले आपसे पैसा मांगते है, या फिरोती मांगते है, तो यहाँ पे आप उसको security को बहुत tight रखे, यहाँ पे आप उसको special character यूज कर सकते हैं, या special keyword यूज कर सकते हैं, बहुत ब बाद में उसको अगर long time के बाद ज्यादा process करता है, तब जाकि वो hack करता है, वैसे आप महाँ पे password बहुत बहुत मुश्किल है, crack करना, क्योंकि आपने password ऐसा बनाया है, मान दीजिए, आपने password रखे नाम डाला है, नाम के बीच में अपने character डाले है, कोई number डाला है, कोई special keyword डाला है, वहाँ पे कोई भी hacker, क्या आसानी से आपका password hack नहीं कर सकता है, और हाँ, कोई भी आप unknown source से कोई file डाउनलोड मत करिये, जिससे कि आपकी security compromise हो, for example, अगर आप अपने phone में कुछ app डाउनलोड करते हैं, मान लिजिए, अगर आपके phone में flash है, आपको flash की जरुबत ह मांगनी चाहिए, वहाँ पे क्या मांगती है, आपकी contact list की permission, तो आप उस लिया कर सकते हैं, डिलेट कर सकते हैं, ऐसे आपकी security बहुत बार compromise हो सकती है, मैंने आपको एक बात बताया था, आपकी cookies, जो cookies होती है, आपका page layout होता है, उसको save करके रख देती हैं, और जो कुछ cookies ऐसी होती है, जो third party cookies होती है, वो क्या करती है, कि सब जगे का press करती है, आप कहां जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, आपका password क्या है, या जो आपका page layout है, उसको किसी दूसरे को भेज दीनगी, जहां से cookies आई है, third party, तो आप उन सब का भी ध्यान रखिए, अब मैं आपको लग जाएगा कि किसका password क्या है, या कोई hacker है, सबसे कलाब वो terms यही चेक करता है, उसके laptop में या उसके phone में कोई security है की नहीं है, अगर उसके phone में कोई security है, तो आपका password आसानी से use कर जकता है, तो चलिए अब मैं बताऊंगा आपको आपको कैसे दूसरे का password या उतका password किसी आपके laptop में logging कर रखा है, या आप में किसी के laptop में logging किया है, और अगर आपको password अपना भूल गए है, आपको याद नहीं है, वो password में आपको यहाँ पर सब बताऊंगा, तो प्लीज आप यह मेरी पूरी की पूरी वीडियो देखिए, जिसमें की आपको बहुत अच्छी-च आप इसको hacking नहीं कहेंगे, पर यह एक trick है, जिससे कि आप यह जीच पता लगा सकते हैं, तो चलिए आप बढ़ते हैं मेरी laptop की तरफ, जिसमें आपको screen recording के थुरू आपको यह चीच बताने बादा हूँ, पहले मैं अपने laptop को refresh कर लेता हूँ, तो basically आपको जाना है यहाँ Google Chrome में, आप यहाँ पे Mozilla में अंदर भी जा सकते हैं, या अपने यहाँ पे Internet Explorer में जा सकते हैं, आपने जहां पर भी अपनी email ID या Gmail ID को login कर रहा है, आप वहाँ जा सकते हैं, तो इसमें पहले अगर मैं यहाँ पे Facebook टाइप करता हूँ, वैसे मेरा net यहाँ पे connect नहीं है, तो आप वहाँ से इस पता लगा सकते हैं, तो आपको यहाँ पे basically जाना है, यह जो three dot दिख रहे हैं, उसमें आपको click करना है, three dot click करने के बाद आपको जाना है settings में, आप settings में जाएंगे जब आप, आपकी settings खुल जाएगी, wait, means settings खुल रही है, यहाँ पे जब आपका setting का page search पे, advance में जाने के बाद, आपको यहाँ पे दिखेगा manage password, अब manage password में अगर आप जब जाएंगे, तो देखें, यहाँ पे जितनी भी चीज मैंने आज तक use करें, इतनी पासवर्ड यहाँ पे use कर रहे हैं, या जो website में, जितनी भी password मैंने use कर रहे हैं, जो भी number मैंने यहा name, आपको यहाँ पे सब दिख जाएंगे, तो यहाँ पे मैं आपको अपना password तो यहाँ पे दिखा सकता नहीं, पर मैं आपको यहाँ पे एक सी स्थारा दिखा हूँगा, यहाँ पे, मान लीजिए for example, मैं आपको नॉर्मल साथ एक चीज दिखा दूँगा, जैसे आप मैंने यहाँ पे बता देखा, यहाँ आपको यहाँ पे अपने college का password दिखा सकता हूँ, यह मेरा college का user name, अपना internet यहाँ से use करता हूँ, और जो मेरा password है college का, वो है यह जो मेरा पासवर्ड है यह मेरे college पासवर्ड जिस से मैं अपना internet यूज कर सकता हूँ इसको मैं दोबारा से आपका वो कर दिया है तो ऐसे हैसे हम पमारा पसवर्ड को पता लगा अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो धन्यवाद